हे किडो, हाव आर्यू, आओ, आज से हम सुरू करते हैं एक रोमान चक सफर, हाँ, यह है कथा सिहासन 32 की, प्राचेन समय की बात है, उज्जेन में राजा भूज राज्य करते थे, वह बड़े दानी और धर्मात्मा थे, उनके बारे में प्रसिद्ध था कि वह ऐसा नयाई कर करते थे कि दूद और पानी अलग-अलग हो जाए, नगरी में एक किसान का एक खेत था, जिसमें उसने कई साग और सबजी लगा रखी थी, एक बार की बात है कि खेत में बड़ी अच्छी फसल हुई, पूरी जमिन पर तो खूब तरकारी आई, लेकिन खेत के बीचों बीच डाले थे, लेकिन वहाँ कुछ नहीं होगा, किसान ने वहाँ खेत की रखवाली के लिए एक मचान बना लिया, जब भी किसान मचान पर चरता, अपने आप चिल्लान लगता, कोई है, राजा भोज को पकड़ लाओ, और सजा दो, मेरा राज्य उससे ले लो, जाओ, जल्दी जाओ, सारी नगरी में यह बात आग की तरफ फैल गई, और राजा भोज के कानों में पहुँची, राजा ने कहा, मुझे उस खेत पर ले चलो, मैं सारी बाते अपनी आखों से देखना, और कानों से सुनना चाता हूँ, राजा भोज, जब उस जगह पहुँचे, तो उन्होंने भी वही देखा, कि किसान मचान पर खड़ा है, और कर रहा है, राजा भोज को फोरण पकट लाओ, और मेरा राज्य उस से ले लो, यह सुनकर राजा चिन्तित हो गई, चुपचाप महल में लोटाई, उन्हें रात पर नेन नहीं आई, सवेरा होते ही, उन्ह पंडितों को इकटा किया, उन्होंने अपनी गुपनिये विद्या से पता लगाया, कि उस मचान के नीचे कुछ छुपा है, राजा ने उसी समय आगना दी, कि उस जगह को खुदवाया जाए, खोते खोते जब काफी मिट्टी निकल गई, तो अचानक एक सिहासन प्रकट ह सिहासन के चारो और आठाठ पुतलिया यानि कुल 32 पुतलिया खड़ी थी, सबके अचरत का ठिकाना ना रहा, राजा को खबर मिली तो सिहासन को बाहर निकलने को कहा, लेकिन कई मद्दूरों के जोल लगाने पर भी वह सिहासन टस से मस न हुआ, तब एक पंडित ने कहा, क उजार्चना करते ही सिहासन ऐसे उपर उठाया, मानो फूलों का हो, राजा बड़े खुस हुए, सिहासन में कई तरह के रत्न जड़े थे, जिनकी चमक अनूठी थी, सिहासन के चारो और 32 पुतलिया बनी थी, उनके हाथ में कमल का एक एक फूल था, राजा ने हुकम दिया कि खजाने से रुपिया लेकर सिहासन दुरुस्त करवाई, सिहासन सुंदर होने में पाच महने लगे, अब सिहासन दमक उठा था, जो भी देखता देखता ही रह जाता, पुतलिया ऐसी लगती मानो अभी बोल उठेगी, राजा ने पंडित को बुलाया, और कहा, आप कोई अच्छा मुर्वत निकाले, उस दिन में इस सिहासन पर बैठूंगा, दिन तय किया गया, दूर दूर तक लोगों को निमंत्रन बेजे गए, तरह तरह के बाजे बदने लगे, महल में खुशिया मनाई जाने लगी, पुजा के बाद जैसे ही राजा ने अपना दाइन उसे पूछा, ओ सुन्दर पुतलियो, सच्छत बताओ कि तुम क्यों हसी, पहले पुटली का नाम था रत्नमंजरी, राजा की बात सुनकर वह बोले, राजन आप बड़े तेजस्वी है, धनी है, बलवान है, लेकिन इन सब बातों का आपको गमन भी है, जीस राजा का यह स सियासन है, वह दानी, पीर, एवं धनी होते हुए भी मिनम्र थे, परम दयालू थे, राजा बड़े नाराज हुए, पुतली ने समझाया, महराज यह सियासन, परम प्रतापी और ग्नानी राजा विक्रम आदित्य का है, राजा बोले, मैं कैसे मानलू कि राजा विक्रम अदित्य की एक कहानी सुनाती हो, दोस्तों, आगे के बागों में हम जानेंगे, हर पुतली के द्वारा सुनाई गई हर एक कहानी, सो स्टे ट्यून, बाई!